हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। Current Affairs Today का आज 92 एपिसोड आप लोगों के बीच लेके आया हूं, जिसमें आज का जो टॉपिक हम लोग देखने वाले हैं वह है अंतर्राष्ट्रीय संबंध। अगर आप UPSC या स्टेट पीसीएस की तैयारी करते हैं तो यह टॉपिक जो है आप जीएस को कौन से पेपर है आपको पता होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो ये आपके जीएस जो पेपर 2 है उससे संबंधित यह टॉपिक है, जिसमें हम लोग आज के टॉपिक में देखने वाले हैं वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन। ठीक है, यह चर्चा में क्यों है तो हाल ही में भारत द्वारा विश्व के विकासशील देशों को एक मंच पर साथ लाने के लिए वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ, ठीक है, वर्चुअल शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है। इसमें प्रमुख बिंदु क्या है, भारत सरकार द्वारा जो घोषित यह पहल है वह किस प्रकार से है, ठीक है, और ग्लोबल साउथ की प्रमुख विशेष समस्याएं क्या हो सकती है इन फ्यूचर में। उसके बाद क्या आप अवगत में हम देखेंगे कि क्या है ग्लोबल साउथ, ठीक है, उसके बाद इसके महत्व क्या है और इसमें चुनौतियां क्या आ सकती है और आगे के बारे में क्या सोच सकती है सरकार इससे संबंधित, तो ये सब हम इस टॉपिक में देखेंगे। तो इस टॉपिक को बेहतर से समझने के लिए इसे जो संभावित प्रश्न है, जैसे कि आप UPSC की तैयारी करते हैं या स्टेट पीसीएस के, तो उसमें आपको आंसर राइटिंग करना होता है। ठीक है, तो आप क्वेश्चन देख लेंगे तो इसको, इस टॉपिक को समझने में आसानी हो जाएगा, जैसे इस टॉपिक को बेहतर तरीके से आप लिख पाएंगे। तो कह रहा है कि भारत के लिए जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के महत्व पर चर्चा करते हुए बताइए कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत के लिए वैश्विक मंचों पर विकासशील देशों के मुद्दों को उठाने में किस प्रकार सहायक हो सकती है। ठीक है, तो इस तरह से इस टॉपिक को समझने की कोशिश करते हैं। तो क्या है कि प्रमुख बिंदु इसमें क्या है, ठीक है, तो इस शिखर सम्मेलन के आयोजन का उद्देश्य जी ट्वेंटी समूह से बाहर के विकासशील देशों से परामर्श करते हुए उनकी विकासात्मक प्राथमिकताओं तथा जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के दौरान भारत से उनकी अपेक्षाओं पर चर्चा करना था। ठीक है, उसके बाद है कि इस शिखर सम्मेलन में विश्व के 125 देशों के प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। इसमें दक्षिण अमेरिका और कैरेबियन क्षेत्र के 29 देश, अफ्रीका महाद्वीप से 47 देश, एशिया से 31 देश, ओशोनिया क्षेत्र से 11 देश और यूरोप से 7 देश शामिल थे। उसके बाद क्या है कि भारत ने ग्लोबल साउथ के देशों के साथ सहयोग को बढ़ावा देने के लिए कई पहलों की घोषणा की है, जिसमें क्या है कि भारत सरकार द्वारा घोषित जो पहल है वह कौन-कौन सी है, तो आरोग्य मैत्री प्रोजेक्ट। ठीक है, तो इस पहल के तहत भारत प्राकृतिक आपदाओं या मानवीय संकट से प्रभावित किसी भी विकासशील देश को आवश्यक चिकित्सा आपूर्ति प्रदान करेगा। ठीक है, उसके बाद है कि global south science and technology initiative, तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भारत को विशेषज्ञता एवं अनुभवों को अन्य देशों के साथ साझा करने के लिए। ठीक है, उसके बाद global south centre of excellence, तो यह संस्था इनमें से किसी भी देश के विकास समाधानों या सर्वोत्तम प्रथाओं पर शोध करेगा, जिसे ग्लोबल साउथ के अन्य सदस्यों में बढ़ाया और क्रियान्वित किया जा सकता है। <clears throat> अगला पॉइंट है कि global south young diplomats forum राजनयिक दृष्टिकोण में समन्वय एवं विदेश मंत्रालयों के युवा अधिकारियों को जोड़ने के लिए एक global south young diplomats forum की स्थापना का प्रस्ताव किया गया है। अगला है कि ग्लोबल साउथ स्कॉलरशिप, तो विकासशील देशों के छात्रों को भारत में उच्च शिक्षा प्राप्त करने में सहयोग करने के लिए, ठीक है। उसके बाद है कि ग्लोबल साउथ की प्रमुख समस्याएं, तो हम ऊपर में क्या देखें, भारत सरकार द्वारा जो घोषित पहल है, ठीक है, उसमें हमने एक दो तीन चार पांच पहल को देख लिया। अब इसकी विशेषता क्या है, तो है कि वैश्विक प्रतिनिधित्व। तो ग्लोबल साउथ के अधिकांश देशों के अनुसार द्वितीय विश्व युद्ध के बाद स्थापित वैश्विक प्रशासनिक व्यवस्था में उन्हें पर्याप्त प्रतिनिधित्व न मिलने के कारण इन संस्थानों द्वारा विकसित नीतियों में उनके विकास पर पर्याप्त ध्यान नहीं दिया गया, ठीक है। उसके बाद वाम हस्तक्षेप क्या है, तो ग्लोबल साउथ के देश लंबे समय तक पश्चिमी देशों के उपनिवेश का हिस्सा रहे हैं, परंतु इन देशों की स्वतंत्रता के बाद भी ग्लोबल साउथ के देशों में आर्थिक व सैन्य शक्ति से संपन्न पश्चिमी देशों के परोक्ष हस्तक्षेप ने इनकी संप्रभुता को सीमित करने के साथ ही इनके इनमें राजनीतिक अस्थिरता को बढ़ावा दिया है। अगला है कि संसाधनों का अभाव, तो ग्लोबल साउथ के देशों में वैश्विक स्तर हुए औद्योगिक विकास का अधिक लाभ देखने में देखने को नहीं मिला। वर्तमान में भी इन देशों में सड़क, बंदरगाह और ऊर्जा संसाधनों की कमी के अतिरिक्त आर्थिक असमानता एवं कुशल कामगारों का अभाव विदेशी निवेश को बढ़ावा देने में एक बड़ी बाधा खड़ी करता है। कह रहा है कि क्या आप अवगत हैं, तो क्या है ग्लोबल साउथ, ठीक है। तो शीत युद्ध के दौरान अमेरिका व इसके समर्थन पश्चिमी देशों को फर्स्ट वर्ल्ड यानी सोवियत संघ को सेकेंड वर्ल्ड और गुट निरपेक्ष समूह से जुड़े मतलब जुड़े जो देशों को थर्ड वर्ल्ड के नाम से संदर्भित किया जाता था, ठीक है। उसके बाद है कि संयुक्त राष्ट्र में दक्षिण यानी साउथ का पहला संदर्भ 1960 के दशक में देखा जा सकता था जा सकता है। शीत युद्ध के बाद इसके आगे वैश्विक जोड़ा जाने लगा। अगला है कि वैश्विक राजनीति में ग्लोबल साउथ का उपयोग सामान्य रूप से तीन प्रकार के देशों या समूहों को संदर्भित करने के लिए किया जाता है। पहला कि ग्लोबल साउथ का उपयोग सामान्य तौर पर विश्व के गरीब और या सामाजिक आर्थिक रूप से हाशिए पर रहने वाले हिस्से के देशों को संदर्भित करने के लिए किया जाता है।
दूसरा है कि ग्लोबल साउथ का उपयोग वर्ष 1955 के बांडुंग सम्मेलन, गुटनिरपेक्ष आंदोलन और संयुक्त राष्ट्र में जी सेवेंटी सेवन के समूह जैसे बहुपक्षीय गुटों के सदस्य सदस्य देशों के संदर्भ में किया जाता है, जो कि पूर्व की औपनिवेशिक शक्तियों के वर्चस्व वाले प्लेटफॉर्मों से हटकर सहयोग का एक नया तंत्र स्थापित करने का प्रयास करते हैं। तीसरा है कि ग्लोबल साउथ को नव उदारवादी पूंजीवाद के खिलाफ प्रतिरोध के मंच के रूप में प्रस्तुत किया गया है। इसके बाद देखते हैं कि इसका महत्व क्या है, यानी वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन का। तो इस शिखर सम्मेलन के माध्यम से भारत ने यह स्पष्ट किया है कि वह परामर्शकारी एवं जन केंद्रित सिद्धांतों पर आधारित वैश्वीकरण का समर्थन करता है, जहां सभी देशों की संप्रभुता का सम्मान किया जाता है। उसके बाद अगला जो देखते हैं, अगला पॉइंट कि भारतीय प्रधानमंत्री ने ग्लोबल साउथ के देशों से एकजुट होकर असमान वैश्विक राजनीति और वित्तीय प्रशासन तंत्र को बदलने हेतु प्रतिक्रिया, रिस्पॉन्ड, पहचान, रिकॉग्नाइज, सम्मान, रिस्पेक्ट और सुधार यानी रिफॉर्म के सूत्रों को अपनाने पर जोर दिया है। तो आपको कह सकता है कि अगर इसमें कि जो अभी आया है क्या कि वॉइस ऑफ ग्लोबल शिखर सम्मेलन के जो मुख्य सूत्र है वह क्या हो सकते हैं, तो रिस्पॉन्ड, रिकॉग्नाइज, रिस्पेक्ट और रिफॉर्म, आर फोर है ना, एक दो तीन चार, आर फोर। यह शिखर सम्मेलन भारत को ग्लोबल साउथ के देशों के साथ पुनः अपने संबंधों को मजबूत करने का अवसर प्रदान करता है। गौरतलब है कि पिछले तीन दशकों में भारतीय विदेश नीति मुख्य रूप से विश्व की महाशक्तियों के साथ अपने संबंधों को पुनर्व्यवस्थित करने, भारतीय उपमहाद्वीप में स्थिरता लाने और अपने विस्तारित पड़ोस में क्षेत्रीय संस्थानों को विकसित करने पर केंद्रित रही है। अब इसमें चुनौतियां क्या आ सकती है, ठीक है, तो क्या है कि गुट निरपेक्ष आंदोलन और जी सेवेंटी सेवन ग्रुप यानी जी सेवेंटी सेवन में विकासशील देशों के साथ कार्य करने के दौरान भारत के लिए साझा लक्ष्यों के मुद्दे पर ग्लोबल साउथ के देशों को एकजुट करना सबसे बड़ी चुनौती रही थी। वर्तमान में विकासशील देशों के बीच गहरा राजनीतिक तथा आर्थिक भेदभाव इस चुनौती को और बढ़ा देता है। अगला है कि शीत युद्ध के बाद पश्चिमी देशों की ओर भारत का झुकाव बढ़ा है। ऐसे में वर्तमान में भारत के लिए ग्लोबल साउथ और पश्चिमी देशों के बीच संतुलन बनाना एक बड़ी चुनौती होगी। अगला पॉइंट है कि हाल के वर्षों में ग्लोबल साउथ के देशों में चीन का बढ़ता हस्तक्षेप भारत के लिए एक बड़ी चुनौती है। इन देशों में चीन के प्रभुत्व का मुकाबला करने के लिए भारत को आवश्यक धन जुटाने में कठिनाई का सामना करना पड़ सकता है।
अब आगे की राय क्या है, तो वर्ष 2030 तक भारत के विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था यानी वर्तमान में पांचवें स्थान पे है, जो 2030 तक तीसरे स्थान पे बनने की यानी गुंजाइश हो सकती है, बनने का अनुमान लगाया जा सकता है। साथ ही भारत जी सेवन जैसे विकसित देशों के समूहों में नियमित रूप से भाग लेता रहा है। दूसरी ओर भारत नियमित रूप से विकासशील देशों को आपदा राहत एवं आर्थिक सहयोग जैसे कोविड नाइन्टीन वैक्सीन, श्रीलंका, मालदीव के अतिरिक्त कई अफ्रीकी एवं एशियाई देशों को ऋण व अनुदान प्रदान करता रहा है। वैश्विक स्तर पर भारत की यह पहुंच ही इसे विकासशील एवं विकसित देशों के बीच एक ब्रिज के रूप में कार्य करने की क्षमता प्रदान करती है। अगला है कि भारत को इस तथ्य को भी ध्यान में रखना होगा कि वर्तमान में ग्लोबल साउथ का कोई साझा दृष्टिकोण नहीं है। वित्तीय स्थिति, राजनीतिक शक्ति, आवश्यक जरूरतों और क्षमताओं के मामले में आज इन देशों में बहुत अंतर है। ऐसे में भारत को विकासशील विश्व के विभिन्न क्षेत्रों और समूहों के अनुरूप अलग नीति की आवश्यकता होगी। तो इस तरह से टॉपिक कंप्लीट हुआ। कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों, और इस क्वेश्चन को लिखने के जरूर प्रयास करें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। जय हिंद।